जय हिंद दोस्तों, वेलकम है आपका Vijaypath Defence Education Palampur में। आज है 6 सितंबर 2021 और इस वीडियो में डिस्कस करेंगे हिमाचल प्रदेश के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर, जो कि आपके Himachal police exam, forest guard और आने वाले हिमाचल के सभी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। सो फाइव क्वेश्चन फाइव मिनट की वीडियो मैं डेली आपके लिए यहाँ पे लेके आता हूँ। सो वीडियो को आपने पूरा देखना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। सो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका Himachal Current Affairs से, केंद्रीय चुनाव आयोग ने हिमाचल प्रदेश में होने वाले चार उपचुनाव को किन कारणों से स्थगित कर दिया है? So central election commission has ensure to invent in Himachal Pradesh आएगा यहाँ पे, तो इनको जो है वो कुछ टाइम के लिए आ, कैंसल किया गया है, चुनावों को स्थगित कर दिया गया है। तो ये कर दिया गया है कोरोना वायरस के कारण, भूस्खलन के कारण और सेब सीजन के कारण। तो तीन मुख्य कारण यहाँ पे जो हैं वो हिमाचल प्रदेश में चले हैं। कोरोना वायरस काफ़ी फैला था, अब कुछ टाइम के बाद जो है वो थोड़ा कंट्रोल में है। हिमाचल में बारिश के दौरान भूस्खलन काफ़ी जगह पे हुआ है और सेब की जो कीमत लगातार कम हो रही है उस वजह से भी इन्होंने एक ये महत्वपूर्ण रीज़न यहाँ पे बताया है। तो चार उपचुनाव होने वाले थे हिमाचल में, जिसमें से एक मंडी का है लोकसभा का और तीन जो हैं वो विधानसभा के हैं। उसमें से कोटखाई, जुब्बल कोटखाई, अर्की और फतेहपुर के चुनाव होने वाले थे। सो इम्पोर्टेंट आपके लिए क्वेश्चन रहेगा। मंडी से जो है वो राम स्वरूप शर्मा जी की सीट खाली है, जुब्बल कोटखाई से नरेंद्र बरागटा, अर्की से वीरभद्र सिंह और फतेहपुर से सुजान सिंह पठानिया जी की सीट जो है वो खाली है। तो केंद्रीय चुनाव आयोग ने कुछ टाइम के लिए जो है वो हिमाचल में होने वाले उपचुनाव को स्थगित कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, शिक्षक दिवस के उपलक्ष्य पर हिमाचल प्रदेश सरकार कौन सी नई योजना शुरू करने जा रही है? तो हिमाचल प्रदेश ने हाल ही में 5 सितंबर को एक नई योजना शुरू की है, उसका नाम है बालिका जन्म उपहार योजना। बालिका जन्म उपहार योजना ये हिमाचल प्रदेश की एक नई महत्वपूर्ण स्कीम है। इसके तहत जो है वो बालिका के जन्म पर इक्यावन हज़ार फिफ्टी वन थाउजेंड जो है वो हिमाचल प्रदेश सरकार जो है वो बालिका के जन्म पर उसको देगी। तो काफ़ी अच्छी स्कीम जो है वो हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा 5 सितंबर 2021 को लॉन्च की गई है। नेक्स्ट वन है, हिमाचल प्रदेश की सतलुज जल विद्युत निगम को जल विद्युत विकास के क्षेत्र में सबसे अच्छा काम करने के लिए कौन सा विश्व का एक सबसे महत्वपूर्ण पुरस्कार मिला है? तो एस जे वी एन जो है हिमाचल प्रदेश में, जिसको सतलुज जल विद्युत निगम बोला जाता है, काफ़ी इम्पोर्टेंट हिमाचल के लिए ये रहता है, क्योंकि यहाँ से दस हज़ार मेगावाट बिजली की जो है वो पैदावार की जाती है, जो कि हिमाचल के साथ साथ अन्य राज्य और साथ में जो हमारे अन्य देश हैं जैसे कि भूटान है, नेपाल है, वहाँ पे भी इनकी पावर सप्लाई की जाती है। तो काफ़ी बड़ा योगदान जो है वो इसका हिमाचल प्रदेश में रहता है। तो इसको सबसे अच्छे काम के लिए जो है वो एक नया इंटरनेशनल अवार्ड प्रोवाइड करवाया गया है, उसका नाम है डन एंड ब्रैडस्ट्रीट सम्मान। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से आपके लिए बनता है। सतलुज निगम जो जल विद्युत निगम है उनके अध्यक्ष हैं नंदलाल शर्मा, और इसकी जो पैदावार होती है एस जे वी एन की, तो वो है दस हज़ार मेगावाट, और 2024 तक इनका लक्ष्य जो है वो रखा गया है पच्चीस हज़ार मेगावाट तक। तो काफ़ी बड़ी बात है हिमाचल के लिए ये। नेक्स्ट वन है, हिमाचल और पंजाब को जोड़ने वाली मुख्य बिलासपुर भानुपल्ली रेलवे लाइन की कौन सी सुरंग का हाल ही में शुभारंभ किया गया है? तो पांचवी सुरंग का जो है वो शुभारंभ किया गया है पाँच सितंबर को। सात इसमें जो है वो मुख्य रूप से सुरंगें हैं, जिसमें से पाँच जो हैं वो बन चुकी हैं और दो के ऊपर अभी तक काम चला है। और एक नई रेलवे लाइन जो है बिलासपुर भानुपल्ली ये हिमाचल प्रदेश में बनने जा रही है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि किस संस्था के द्वारा या किस कंपनी के द्वारा इसको बनाया जा रहा है। तो मैक्स इंफ्रा लिमिटेड कंपनी के द्वारा बिलासपुर भानुपल्ली रेलवे लाइन का जो है वो आ, बनाने का काम कर रही है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि हिमाचल में अभी तक कितनी मुख्य रेल लाइन है। नेक्स्ट वन है, लास्ट वन क्वेश्चन इस वीडियो का, शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो 5 सितंबर को शिक्षक दिवस मनाया जाता है। और 2021 के थीम की अगर हम बात करें तो इसकी थीम थी leading in crisis reimagining the future. उसका मीनिंग होता है संकट में अग्रणी भविष्य की फिर से कल्पना। तो ये 2021 की थीम रखी गई थी। जितने भी आपके हिमाचल के एग्ज़ाम हैं, SSC जो आपका हमीरपुर बोर्ड कंडक्ट करवाता है या फिर PSC public service commission Shimla के द्वारा जो एग्ज़ाम होते हैं, उसमें डेज़ के साथ साथ थोड़ा सा क्वेश्चन को हाई लेवल का बनाने के लिए कई बार उसमें उसकी थीम जो है वो पूछ ली जाती है। तो आपको ध्यान में रखना है। हाल ही में जो पिछली वीडियो आई थी उसमें मैंने आपको वर्ल्ड कोकोनट डे की थीम भी आपको बताई थी। तो आपको डेली के डेली करंट अफेयर यहाँ से रीड करने हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें। आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं व्हाट्सएप पर। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, जहां से आप इजीली इसको ज्वाइन कर सकते हैं। मिलेंगे जल्दी ही नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।